हेलो स्टूडेंट्स स्टूडेंट तो अभी हम लोग सीखेंगे कि resistance ka dimensional formula हम लोग किस तरह से लिखते हैं। स्टूडेंट resistance ka dimensional formula आपको लिखना है तो सबसे पहले कोई आपको फॉर्मूला याद करना पड़ेगा जहां पर resistance आ रहा हो। तो भाई सबसे पहले आपको जो बेसिक फॉर्मूला याद आएगा वो ओम्स लॉ। ओम्स लॉ क्या होता है? V equals to I R. ये सबसे बेसिक फॉर्मूला, यहाँ पर resistance are आ रहा है तो ये फॉर्मूला हम लोग यूज करेंगे। अब देखिए यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं R equals to V by I. V यहाँ पे क्या हो गया? इलेक्ट्रिक पोटेंशियल हो गया, आई क्या हो गया? करंट हो गया। तो अब ध्यान दीजिए, आई जो करंट हुआ तो करंट का तो डायमेंशन हम लोगों को पता है। देखिए इलेक्ट्रिक करंट, इलेक्ट्रिक करंट का dimension ए, तो ये तो हम सीधे ए लिख देंगे, इसमें कोई परेशानी नहीं है। अब बच गया इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का डायमेंशन हम लोग कैसे निकालेंगे, ये हम लोग को निकालना होगा पहले। तो देखिए इलेक्ट्रिक पोटेंशियल we जो होता है ये क्या होता है? वर्क डिवाइडेड बाई चार्ज होता है। अब ये फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का dimensional formula निकालना है तो कोई फॉर्मूला आप याद कीजिए, तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल इक्वल टू क्या होता है? वर्क पर यूनिट चार्ज होता है। अब वर्क का डायमेंशन देखिए हम लोग पहले ही देख चुके हैं, डिटेल यहाँ पर हम मेंशन भी कर दिए। वर्क का डायमेंशन होता है M L two T minus two, M L two T minus two होता है। ये इनफैक्ट आपको याद भी रहना चाहिए वर्क का डायमेंशन। और चार्ज का डायमेंशन देखिए, चार्ज का डायमेंशन ए टी होता है, ए टी। तो यहाँ से इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का डायमेंशन स्टूडेंट क्या हो जाएगा? ये एम का तो एक ही है, एम रह गया, एल का पावर टू ये भी एक ही रह गया, टी का पावर ये देखिए ये वन है ऊपर जाएगा माइनस वन हो जाएगा, तो टी का पावर माइनस थ्री, ए का पावर ये वन ऊपर गया तो माइनस वन। ये इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का डायमेंशन हम लोग को निकल गया स्टूडेंट, ठीक है। We electric potential का डायमेंशन। अब यहाँ पे क्या करेंगे, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का डायमेंशन आप रख दीजिए M L two T minus three A minus one divided by electric current. तो भाई ये तो fundamental physical quantity dimension A होता है, डायमेंशन ए सीधे लिखती है, ठीक है। तो अब यहाँ से देखिए एम तो एम रह गया, एल का पावर टू, टी का पावर माइनस थ्री, ए का पावर ये वन ऊपर गया माइनस वन, तो ए का पावर माइनस टू हो गया। This is the dimensional formula of resistance.